नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज के इस वीडियो में हम UP GK यानी कि उत्तर प्रदेश सामान्य ज्ञान से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर देखेंगे, जो कि उत्तर प्रदेश Civil judge व यूपी से संबंधित अन्य परीक्षाओं में पूछे जा सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं वीडियो को और देखते हैं क्या है खास आज के वीडियो में। प्रश्न नंबर एक है, उत्तर प्रदेश राज एक्ट पर गवर्नर जनरल द्वारा कब हस्ताक्षर किए गए? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए सात दिसंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को। जी हाँ दोस्तों, सात दिसंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को उत्तर प्रदेश राज एक्ट पर गवर्नर जनरल द्वारा हस्ताक्षर किए गए। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रश्न नंबर दो है, उत्तर प्रदेश पंचायत राज संशोधन अधिनियम कब पारित किया गया? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी उन्नीस सौ चौरानवे में। जी हाँ दोस्तों, उन्नीस सौ चौरानवे में उत्तर प्रदेश पंचायत राज संशोधन अधिनियम पारित किया गया। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रश्न नंबर तीन है, उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री पद पर सबसे अधिक समय तक रहने वाले व्यक्ति का नाम बताइए। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए गोविंद वल्लभ पंत। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रश्न नंबर चार है, उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी राज्यपाल। जी हाँ दोस्तों, उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाती है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रश्न नंबर पाँच है, उत्तर प्रदेश में स्थानीय स्वायत्त शासन का ढांचा किस प्रकार का है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी त्रिस्तरीय। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रश्न नंबर छः है, जोधाबाई का महल उत्तर प्रदेश में कहाँ पर स्थित है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी फतेहपुर सीकरी। जी हाँ दोस्तों, फतेहपुर सीकरी में जोधाबाई का महल स्थित है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रश्न नंबर सात है, उत्तर प्रदेश में विधानसभा को भंग करने का अधिकार किसे है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए राज्यपाल को। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रश्न नंबर आठ है, अशोक द्वारा निर्मित भारत का राज्य चिन्ह सिंह स्तंभ उत्तर प्रदेश में कहाँ पर है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी सारनाथ। जी हाँ दोस्तों, अशोक द्वारा निर्मित भारत का राज्य चिन्ह सिंह स्तंभ उत्तर प्रदेश के सारनाथ में स्थित है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रश्न नंबर नौ है, गुप्त काल में उत्तर प्रदेश के कौन से नगर व्यवसाय, शिक्षा व कला के प्रमुख केंद्र थे? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी सभी। जी हाँ दोस्तों, गुप्त काल में मथुरा, कौशाम्बी और प्रयाग ये तीनों व्यवसाय, शिक्षा व कला के प्रमुख केंद्र थे। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रश्न नंबर दस है, विश्व प्रसिद्ध ताजमहल उत्तर प्रदेश के किस नगर में स्थित है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी आगरा में। जी हाँ दोस्तों, उत्तर प्रदेश के आगरा शहर में ताजमहल स्थित है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
प्रश्न नंबर ग्यारह है, तेल शोधक कारखाना प्रदेश के किस नगर में स्थित है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए मथुरा। जी हाँ दोस्तों, उत्तर प्रदेश के मथुरा शहर में तेल शोधक कारखाना स्थित है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रश्न नंबर बारह है, उत्तर प्रदेश में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का आरंभ सर्वप्रथम किस नगर से हुआ? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी मेरठ। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का आरंभ सर्वप्रथम मेरठ नगर से हुआ था। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रश्न नंबर तेरह है, उत्तर प्रदेश में काकोरी षड्यंत्र कांड कब हुआ? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी 9 अगस्त 1925 को। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रश्न नंबर चौदह है, उत्तर प्रदेश के आगरा नगर पर बाबर ने कब अधिकार किया? इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी 1526 ईस्वी में। जी हाँ दोस्तों, 1526 ईस्वी में उत्तर प्रदेश के आगरा नगर पर बाबर ने अधिकार किया था। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रश्न नंबर पंद्रह है, उत्तर प्रदेश में प्रसिद्ध बुलंद दरवाजा कहाँ स्थित है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए फतेहपुर सिकरी में। जी हाँ दोस्तों, फतेहपुर सिकरी में उत्तर प्रदेश का प्रसिद्ध बुलंद दरवाजा स्थित है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रश्न नंबर सोलह है, उत्तर प्रदेश में चौखड़ी स्तूप कहाँ स्थित है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी सारनाथ। जी हाँ दोस्तों, सारनाथ में चौखड़ी स्तूप स्थित है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रश्न नंबर सत्रह है, उत्तर प्रदेश में मुगलकालीन लाल किला कहाँ पर स्थित है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी आगरा। जी हाँ दोस्तों, आगरा में मुगलकालीन लाल किला स्थित है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रश्न नंबर अट्ठारह है, उत्तर प्रदेश का कौन सा लोक नृत्य गुजरात के डांडिया नृत्य जैसा है? इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी पाई डंडा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रश्न नंबर उन्नीस है, उत्तर प्रदेश में तांबा किस जिले में पाया जाता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी ललितपुर। जी हाँ दोस्तों, उत्तर प्रदेश के ललितपुर में तांबा पाया जाता है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रश्न नंबर बीस है, उत्तर प्रदेश में कौन सी मिट्टी सर्वाधिक पाई जाती है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी लाल व काली मिश्रित मिट्टी। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रश्न नंबर इक्कीस है, उत्तर प्रदेश में कृत्रिम रबड़ का कारखाना स्थित है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी गाजियाबाद। जी हाँ दोस्तों, गाजियाबाद में कृत्रिम रबड़ का कारखाना स्थित है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रश्न नंबर बाईस है, उत्तर प्रदेश में दिया सलाई उद्योग का प्रमुख केंद्र है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए बरेली। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रश्न नंबर तेईस है, non plastic fire clay Uttar Pradesh में कहाँ स्थित है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए मिर्जापुर। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
प्रश्न नंबर चौबीस है, उत्तर प्रदेश में यूरेनियम के भंडार कहाँ पाए जाते हैं? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए ललितपुर। जी हाँ दोस्तों, ललितपुर में यूरेनियम के भंडार पाए जाते हैं। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रश्न नंबर पच्चीस है, उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक सिंचाई निम्नलिखित में से किस साधन द्वारा की जाती है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी कुएं व नलकूप। जी हाँ दोस्तों, कुएं नलकूप द्वारा उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक सिंचाई की जाती है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रश्न नंबर छब्बीस है, उत्तर प्रदेश की सबसे लंबी नहर कौन सी है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी शारदा नहर। जी हाँ दोस्तों, शारदा नहर उत्तर प्रदेश की सबसे लंबी नहर है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रश्न नंबर सत्ताईस है, उत्तर प्रदेश में रानी लक्ष्मीबाई बांध परियोजना किस नदी पर है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी बेतवा। जी हाँ दोस्तों, रानी लक्ष्मीबाई बांध परियोजना बेतवा नदी पर स्थित है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रश्न नंबर अट्ठाईस है, उत्तर प्रदेश में भारतीय वन जीव परिषद की स्थापना कब की गई? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी उन्नीस सौ बावन में। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रश्न नंबर उनतीस है, चंबल राष्ट्रीय अभ्यारण्य प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी बांदा जिले में। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रश्न नंबर तीस है, उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र में थारू जनजाति निवास करती है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए तराई जिला। जी हाँ दोस्तों, उत्तर प्रदेश के तराई क्षेत्र में थारू जनजाति निवास करती है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रश्न नंबर इकतीस है, उत्तर प्रदेश का कौन सा नगर श्री राम की जन्मस्थली है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए अयोध्या। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रश्न नंबर बत्तीस है, प्रसिद्ध आनंद भवन प्रदेश के किस नगर में स्थित है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी इलाहाबाद। जी हाँ दोस्तों, इलाहाबाद में आनंद भवन स्थित है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रश्न नंबर तैंतीस है, उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस नगर में कुंभ मेला लगता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी इलाहाबाद। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रश्न नंबर चौंतीस है, उत्तर प्रदेश की सबसे महत्वपूर्ण नकदी फसल है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी गन्ना। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रश्न नंबर पैंतीस है, उत्तर प्रदेश में परमाणु ऊर्जा केंद्र स्थापित है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी नरोरा में। जी हाँ दोस्तों, नरोरा में परमाणु ऊर्जा केंद्र स्थापित है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रश्न नंबर छत्तीस है, उत्तर प्रदेश का प्रमुख लोकगीत है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी बिरहा। जी हाँ दोस्तों, बिरहा उत्तर प्रदेश का प्रमुख लोकगीत है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रश्न नंबर सैंतीस है, उत्तर प्रदेश में राष्ट्रीय कथक संस्थान स्थित है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी लखनऊ में। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रश्न नंबर अड़तीस है, रोजगार की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा उद्योग है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए हथकरघा उद्योग। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रश्न नंबर उनचालीस है, उत्तर प्रदेश में जैन एवं बौद्ध दोनों का प्रसिद्ध तीर्थ स्थान है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए कौशाम्बी। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
प्रश्न नंबर चालीस है, कुंभ के बाद उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा मेला कौन सा है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी नौचंदी मेला। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रश्न नंबर इकतालीस है, उत्तर प्रदेश का नौचंदी मेला कहाँ पर लगता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी मेरठ में। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रश्न नंबर बयालीस है, उत्तर प्रदेश की पूर्वी सीमा निम्नलिखित में से किससे मिलती है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी बिहार से। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रश्न नंबर तिरयालीस है, उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा आलू उत्पादक जिला कौन सा है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी फर्रुखाबाद। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रश्न नंबर चौवालीस है, उत्तर प्रदेश चलचित्र विभाग की स्थापना कब हुई थी? तो इसका उत्तर है ऑप्शन डी 1975 में। जी हाँ दोस्तों, 1975 में उत्तर प्रदेश चलचित्र विभाग की स्थापना हुई थी। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रश्न नंबर 45 है, उत्तर प्रदेश के सूचना केंद्र का मुख्यालय किस नगर में है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी लखनऊ। जी हाँ दोस्तों, लखनऊ में उत्तर प्रदेश के सूचना केंद्र का मुख्यालय स्थित है। तो फ्रेंड्स, आज के स्टूडियो में हमने UP GK के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखा है। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।